कामरा के सामने बोलता नहीं लड़का कुछ बोलेगा पहाड के ऊपर एक ऐसा कुआ है जहां पर पानी कभी नहीं सुखता है वह यही पर है वहाँ पर भोले बाबा का मंदिर अभी हम लोग वहाँ पर जाएंगे पिछे वाला लोगों लग रहा होगा ना हम लोग मुबाइल पाएंगे कि आज हम भी बहुत ज्यादा बढ़िया है डाइसिंग कामरा ओटो फॉकस सही से नहीं कर पाया बट कोई बाद रही चलता है आज अपने का फूर ना बहुत ज्यादा फ्रेश है क्योंकि आज हम लोग बहुत अच्छे वाले मस्त वाले लोकेशन में जा रहे ले और बैकड़ाउन में देख सकते हो बादला कितना ज्यादा साफ लग रहा है यह है कमाल लाउडाउन का कि पोलुशन हो गया है कम और ब पहाड के ऊपर एक ऐसा हुआ है जहां में पानी कभी नहीं सुखता है तो जाते हुआ पर एंड एक्स्प्लोर करते उस जगा को आज हमांसु भी साथ में है सो कामरा के सामने बोलता नहीं लडगा कुछ बोलेगा सो अभी आता दूर हम लोग क्रॉस कर चुकिया और लगफ़क 10 किलो मिटर हम लोग को आगे जाना पड़ेगा हम लोग जा रहें सबसे पहले रामपूर एंड रामपूर से पर कहीं पर जाना पड़ता है तो आप जात कलते हैं यहां से आब चल थे हैं मरसली पहार गता है औरागे मौसम अच्छा ऐख बारिश को ए गश्याद नहीं यह बाई यह सब्सक्सित करा विम्हाइब कर दों यह एकल नहीं कर देखने के सब्सक्सित करistent अधिया यह 10 जारगन में का यह गहा रहно मैं है की बौहुत सारज और बंलगों को नहीं पता है दोगोब जगह नहीं होगा तो मैं यह चाह रहा हो ना अपने ब्लॉक सित्रू में वह वह जगा को दिखाना चाहता हूँ जो कि बहुत कम कोई जानते है इसके बारे में तो मारसवली पहाड़ भी एक वैसे जग है जिसके बहुत कम कोई को पता है इसलिए हम जा रहे हैं वहां पे ब्लॉक बनाने के लिए और यहां से मेरे को लगेगा आधा गंटा वहां पे पहुंचने के लिए अभी हम सीधे यहां से रामपूर निकलेंगे रामपूर के बाद हम लोग सहारा लेंगे गूगल मैप का मैदि अभी रामपूर से हम लोगması तुर जाना है घर्याँ दमलोगा के तरफ जाना है और इस तरफ लिए году रादा्रिश दश्तमर रास्टा तो इस तरफ नहीं जाना है हम लोगा वापस नामकॉम के तरफ जाना है यहां चे और दिखा रहा पांच किलो मीटर दूर है मारसली पहाड तो देखते हैं कैसा है आगे से कहीं से हम लोगों को राइट लेना है I don't know कहां से किदर 200 मीटर 200 मीटर देखो भाया आगे रास्ते व्लॉक है वहाई कांडवा जो जीरी पॉल में हो रहा था फिर सम लोगों को पुछना पड़ेगा ठीक है अल्राइट सो अभी यहां पे से जाना है हम लोगो यह गूगल मैप का स्वाट कट है यूजली अब लोगो ऐसी घु जैसा दिखेगा जो कंप्लीट नहीं हुआ है वही वला रास्ता में घुछ जाना है आप लोगों को एंड फिर यह रास्ता से आगे एक्स्प्लोर करते करते हम एक ही चीज़ सीखें है भाय कि सौटकट मत लेना जो रास्ता दिख रहा है वही में चलो ज्यादा दिमाग चौट लें दिखेए हमारा के अरिया ना रास्ता ऐसी रहा है तो मैं सी रहता पर साइकल चला और फिर बाइक चला है तो अतना कुछ अप्रोडिंग सा लगता नहीं है फिस पर नीचे से जाना पड़ेगा है यहां पर अभी कोई सूपर बाइक रहता तो उओं से जुदात भाई फिर भी रास्ता है जान रहें लेकिन वैसा लिटरली वह पहाड है पहाड के उपर में कहा चड़ा हुआ बाई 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 बाता हो तो बॉइज और यह रहा हमारे तली पहाड बहुत ही ज्यादा खुबसूरत है बस चाहों हो जाए थोड़ा सा तो मजा जाएगा और ह हम कोशिश करेंगे यार कि हम भी बाई को चड़ाए उपर I hope कि कुछ दुरगटना ना हो हमारे साथ वाओ क्या लोकेशन है यार क्या लोकेशन है मतलब सूपब लोकेशन है एक नंबर लोकेशन है प्रली हम पहाड के उपर बाई चला रहे है बहुत ब्यंकर मसा आगिया य लगता है लोग्रांड क्लियरेंस वाला कार है शिदान कार है ऐसा दका नहीं चड़ सकता है वर्ना चड़ादे उपर पहाड में और क्या बोले हम पता हो क्या लोकेशन है गाइस मतलब मजा आगया लिटरली हम पहाड के उपर बाइक चला रहे है इसा मौका मिलता है कि तु सीरे माउंटन टॉप में बाइक का मजा ले रहे हूं आहा नजारा देखने के चक्कर में कहीं हम नीचे ना चले जाए तो बाइक चलाने थोड़ा ध्यान दे दो विमल वरना हम भी एक नजारे बनके रह जाएंगे ओम जी क्या नजारा है गाइस इस नजारे के लिए तो भाइ लाइक कर दो एप लीडियो को और जाइक हम जाएंगे किकिमारा किसमति थोड़ा कराब है बाइक अधर लगाते हैं आजासरा को मजा लोगा एस चारू तरह हर याली हर याली ए पहाड़ है जंगल है क्या नजारा है क्या ही बोले क्या खूब नूरत लग रहा है भाई थूब थोड़ा सा कम हो जाए उसके बाद अब है उसके बहुत जादा मजा से अब है कि इससे बस्थ लोकेशन ना कहीं नहीं होगा नाची में बहुत सही लोकेशन है पीछहे देख हो यार पाहाड इतना जाधा क्लियर लग रहा है जिल्टर्ण तो अग्षोक नाइखा नहीए बादल नहीं य Illinois तुब्स पूरा तो भाई धूप जो ना यार कम होने का नामी ने ले रहा है बहुत भ्यंकर वाला धूप है तो अभी कुछ नहीं कर सकते हैं अभी ऐसी में हम लोग शूट करना है कोई दिक्कत नहीं भाई कर लेंगे तो इसी महनत के लिए लाइक करो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय और अगर शेर नहीं कियो तो शेर करो भाई कर दो यार बहुत मैनल लगता है व्लॉग करने के लिए अभी हम लोग जा रहे हैं भोले बाबा को एक मंदीर है यहां पर पहाड के ऊपर में बना हुआ है तो वहां पर जा रहे हैं तो फिर जाएंगे वहां पे जो जलकुंड ह इसको देखेंगे। जिस जलगुन के बारे हम बात कर रहे थे जहां पर मैं बता रहे था कि पहाड के ऊपर एक ऐसा कुवाँ है जहां पर पानी कभी नहीं शूपता नहीं इस बहुत अनोहखा चीज़ यहां के बारे चारों तरफ भी पहाड है। लिटरली अभी हम लोग पहाड के ऊपर हैं यहां पे बीच पहाड में एक मुवा है तो यह अपने आपने बहुत अनोखा चीज है कि ऐसा कुछ है तो यह एक अट्रैक्शन पॉइंट है यहां का एंड यहां पर अगर आते हो ना तो जूता वोता खोले ना विकॉज यहां प आपने बहुत अनोखा चीज है तो यह अपने आपने बहुत अनोखा चीज है यहां पर जो पानी जमा हुआ है इसमें अभी मचली तार रहा है तो नस्दीक से मैं दिखाने की कोशिश करता हूं अगर क्यामरे में आ पाया तो अच्छी बात है अगर नहीं आ पाया तो मेरे बातों पर विश्वास करना कि मैं सच बोलता हूं यहां का मेंटेनिस बहुत अच्छा है यहां के पुजारी है वही लोग मेंटेन करते हैं यहां पर बहुत ज़्यादा साफ सुत्र है यहां पर आप लोग आते भी यह वीडियो देखके तो यहां पर प्लीज आपको यह यह लोकीशन दिखेगा यह अच्छा बात है यहां के बारे यहां पर बाइक आ सकता है उपर तक इंसक्ट कार भी आ सकता है, कार मेरे को बिलीव नहीं हो रहा कि कार कैसे आ गया, बट हाँ, कार भी आ सकता है, उपर तक चलो, तो अच्छा चीज है, ज्यादा हम लोगो पैदल भूमना नहीं पड़ रहा है, वरना अगर पैदल भूमना रहता ना, बहुत ज्यादा दिक्कत ह होता भाई, अभी भोले बाबा का मंदिर हम लोग पहुंच चुके हैं, यह रहा मेरे पीछे, अभी अंदर जाने से पहले हम लोग यहाँ पर सूज उतार लेंगे, तो सूज उतारते हैं, फिर अंदर चलते हैं यहाँ पर आओगे अधीज का ख्याल टखना है कि गंदगी मत फैलाना, बिकॉज बहुत साफ सुत्रा जगा है, वह भी ऐसा टूरिस्ट प्लेस को अगर आप देखो के इतना जादा साफ नहीं है, जितना कि यहाँ पर है गंदगी है, बट उतना जादा गंदगी नहीं है, हम लोग पर डिबेंट करता है कि हम लोग जादा गंदगी ना फैला है, यहाँ पर आप गंदगी बिल्कु भी मत फैलाना, इतना हो सकता साफ तक में कोशिश करना, आओ, बहुत अच्छा जगा है, बहुत सांती मिलेगा, मन को अंदर सांती मिलेगा, ऐसा पीलिंग आ रहा तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक करने बिल्कुल भी मत भूलना, अपने दोस्तों में फैमली में शेर करो, आप लोग बहुत अच्छो सब्स्राइब करने बिल्कुल मत भूलना, मिलते इसी तरह के अगले व्लोग में अपने ख्याल रखो, अपने फैमली पिछ बालो को अगर गराओ पना, व्लो मुबाइल पाए